हलदवानी में हरेला पर्व के मोके पर विक्षा रोपन अभियान किया गया नरिता रोड स्थित पार्क में काला ढूंगी विधायक मश्रिधर भगत कुमाउप कमिश्णर दीपक रावत और जुलादिकारी वंदा सिंग ने विक्षा रोपन किया एक पेड मा के नाम अभियान में सभी लोगों ने पोधि लगा कर पर्यावरन को हरा भरा रखने का संदेश दिया इस दुरान लोगों को फलदार और चायदार विक्ष भी वित्रित के गए साथ ही नगर नेकर करमचारियों और स्वेव साहता समूह की महिलाओं को सम्मानित भी किया गया कारक्रम में पहुंच वतितियों ने कहा कि आज पर्यावरन को सरिक्षिन करने के सबसे ज़ादा ज़रूरत है गर्मी और बर्साथ के मोसमें जिस तरह पर्यावरन असंतूलन इस बार देखने को मिला है उससे यस पश्ठ है कि अब रिक्ष लगा कर ही पर्यावरन संतूलन किया चाह सकता है कि अबने किया है और कि यह प्रदेश और देश की जट्ता को हर्याली के इस पर वपर रहेले के इस पर वपर सुपकामनाइं देता हूं बधाई देता हूं उनके उझ्वल वर्क्ष के कामना करता हूं साथ ही मैं हरेक्ष निवेदन करता हूं कि इस समय पर्यावरन को सुद्ध रखने के लिए ब्रक्षों की बहुत आउशिकता है इसलिए प्रधानमति जी ने भी सब्चे निवेदन किया है कि अपने मां के नाम एक ब्रक्ष चरूर लगाए और ब्रक्ष लगाएं नहीं उस सकता हमारी पूर्ती हो क्योंकि पर्यावन जिस तरी चे दूसी तो रहा है अगर इसी तरीके से नाधंद पेड़ कटे और पेड़ लगाए निए तो ऑक्सिजन का सिलेंडर लेके सबको चलना पड़ेगा तो बहुत सदग होके हमको रहना है और पर्यावन की पृति सदग ह हरेला की सभी लोगों को सबसे पहले शुब कामना हैं देते हूं हमारे यहां जनपत में साड़े पांच लाग पौधों के रोपन का लक्षे रखा गया है सभी विभागों के माधियम से उसमें मन्रेगा से भी ग्राम्स तर पर पौधे लगाए जा रहे हैं आज सभी विका संस्कृति में इस पर्वका बहुत महत्त्व है तो हम लोग उसी भावना के साथ उसी मेसेज के साथ आज पौधार ओपन भी करें और परियावरन संरक्षन के लिए पौधों पौधार ओपन के अलावा भी जो अन्यकाम है उन पर भी हम लोग जो है फोकस करें जल संरक्षन करें अभी मौनसून है बरसात हो रही है अगर अपने घरों में हम छोटी-छोटी रीचार्ज संरक्षनाएं बना लेंगे डीप रीचार्ज पर टिप्त्यादी छोटे-छोटे बना लेंगे तो जो जल है वो बह जाता है बरसात में नदी नालम में उसको हम भूमिगत जल क के साथ मिलाकर उसका संड्रक्षन कर पाएंगी